तो अगर आप एक सैमसंग यूज़र हो तो इस वीडियो में आपको एक ऐसे फीचर के बारे में बताऊंगा जो आज की डेट के हिसाब से देखा जाए तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फीचर है। अब देखो आज की डेट की अगर मैं बात करूं, जहां पे फ़ोन अगर आप इस्तेमाल कर रहे हो पब्लिक प्लेसेस में फ़ोन चोरी हो जाना या फिर फ़ोन स्नैच हो जाना, ये आम बात हो चुका है। इसके अलावा फ़ोन के अंदर आजकल मल्टीपल प्रॉब्लम्स भी देखने को मिलता है। लाइक आपने ऑटोमेटिकली देखा कि कोई अपडेट आया, आपने अपडेट किया, कुछ वजह से करप्ट हो गया वो फाइल, एंड then आपको रीसेट करने के लिए कहा जाएगा। जब तक आप रीसेट नहीं करोगे आपका फ़ोन ऑन नहीं होगा। तो इस केस में मोटा मोटी फ़ोन के अंदर जो भी डेटा है वो सब कुछ डिलीट हो जाएगा, आप वापस से नहीं अपने मेमोरीज को रिकवर कर पाओगे। तो इस फीचर की मदद से क्या होगा, सपोज अगर आपका फ़ोन ख़राब हो गया या फिर चोरी हो गया या फिर किसी ने छीन के भाग लिया, तब भी आपकी फ़ोन के अंदर जो आपका डेटा है वो एटलीस्ट सेफ रहेगा। नेक्स्ट टाइम जब भी अगर आप कोई भी सैमसंग के स्मार्टफोन बाय करोगे तो पुराने वाले फ़ोन के अंदर जो भी डेटा वगैरह होगा वो सब कुछ आप रिकवर कर पाओगे। इनफैक्ट अगर आपका, जैसे कि मैंने आपको कहा कि कोई नया सॉफ्टवेयर वर्जन का अपडेट आया, रिसेंटली वन you आई सेवन का अपडेट आएगा कुछ दिन के बाद, एंड ये एक बड़ा अपडेट होगा, तो ये ज़्यादातर तो नहीं होता है, बट हाँ कुछ कुछ केसेस ऐसे मामले में देखा गया है कि अगर आप सॉफ्टवेयर अपडेट अपने फ़ोन के अंदर करने जाते हो एंड अगर कुछ भी प्रॉब्लम आता है, फाइल वगैरह अगर कोई भी करप्ट हो जाता है, तो इस केस में डायरेक्टली आपका फ़ोन ऑफ होगा, ऑन होगा एंड आपको कहा जाएगा कि आपकी फ़ोन को फॉर्मेट कीजिए। अदरवाइज आप जब तक अपने फ़ोन को फॉर्मेट नहीं करोगे तब तक आपका फ़ोन ऑन नहीं होगा। तो बेसिकली इसी चीज़ को दूर करने के लिए सैमसंग आपको एक ऑप्शन दे रहा है, आप अपने फ़ोन की डेटा को बैकअप करके रख सकते हो 30 दिनों के लिए अनलिमिटेड। यस, यहाँ पे कोई भी लिमिटेड नहीं है, आप अपने फ़ोन की डेटा को अनलिमिटेड, चाहे आपके फ़ोन के अंदर कितने भी photos videos है, आपका फ़ोन चाहे पाँच सौ बारह जी बी वेरिएंट है या फिर दो सौ छप्पन जी बी, एक तो डेटा को बैकअप रखने के लिए प्रॉब्लम होता है कि उतना डेटा अब हम बैकअप कहाँ पे रखें। तो सैमसंग यहाँ पे आपको एक ऑफर दे रहा है कि आप अपने फ़ोन का जितना डेटा है, अनलिमिटेड डेटा आप samsung cloud के अंदर बैकअप करके रख सकते हो, बट सिर्फ 30 दिनों के लिए। तो इन फ्यूचर अगर आपके फ़ोन में कोई भी प्रॉब्लम आता है या फिर कुछ भी होता है तो एटलीस्ट आपका डेटा सेफ है, बैकअप है 30 दिन तक। तो ये फीचर या फिर ये चीज़ enable करने के लिए सिंपली अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करना है एंड आपको सर्च करना है maintenance mode. And by the way ये फीचर वन you आई 6.1 ने सैमसंग के अंदर आया है। तो अगर आपने अपने फ़ोन को अपडेट नहीं किया है, अगर आपका फ़ोन वन you आई 6.1 पे नहीं चल रहा है, तो ये फीचर आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो मेंटेनेंस मोड आपको सर्च करना है जो कि डिवाइस केयर के अंदर आपको देखने को मिलेगा एंड एकदम नीचे मेंटेनेंस मोड के ऊपर सिंपली टैप करना है थोड़ा सा अगर आप स्क्रॉल अप करोगे तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा। सबसे पहला टेम्पोररी क्लाउड बैकअप एंड दूसरा एक्सटर्नल स्टोरेज बैकअप। अगर आप चाहते हो कि नहीं मुझे 30 दिन के लिए सिर्फ बैकअप कर कर नहीं रखना है, तो आप इस केस में कोई एक्सटर्नल स्टोरेज का इस्तेमाल कर सकते हो। किस तरह से एक पेन ड्राइव की मदद से या फिर एक एसएसडी की मदद से आप अपने फ़ोन के अंदर डेटा को बैकअप करके रख सकते हो, इसके रिगार्डिंग वीडियो मैंने बना चुका हूं। खैर, इस वीडियो में बात करेंगे टेम्पोररी क्लाउड बैकअप के बारे में, जहां पे कोई लिमिटेशन नहीं है, आप जितना चाहे डेटा को क्लाउड में बैकअप करके रख सकते हो। एंड आज की डेट में 5G है, सबके पास अवेलेबल है, तो अगर अनलिमिटेड 5G है तो यहाँ पर भी शायद कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। क्लाउड में आप जितना चाहे डेटा को बैकअप करके रख सकते हो। तो टेम्पोररी क्लाउड बैकअप के ऊपर टैप करना है। यहाँ पे आपको सैमसंग का आईडी देखने को मिलेगा। अगर आपने अभी भी सैमसंग का आईडी क्रिएट नहीं किया है तो कर लेना, बहुत ही इजी स्टेप है। फ़ोन नंबर, ईमेल आईडी लगेगा, सिंपली नेक्स्ट नेक्स्ट करके एक सैमसंग का क्लाउड आईडी बना लेना। एंड यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप जो क्लाउड आईडी बनाओगे उसका पासवर्ड आपको याद रखना है, कहीं पे लिख के आप ज़रूर रखना। खैर, तो यहाँ पे backup data के ऊपर टैप करना है। यहाँ पे आपके फ़ोन में जितने भी डेटा है सबको ये एनालाइज करेगा। ना ये प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। सबसे पहले ये सब कुछ चीज़ें मार्क रहेगा, जैसे कि मेरे फ़ोन के अंदर अभी तैंतीस जीबी डेटा है जो बैकअप करना है। अब तैंतीस जीबी अगर आप किसी भी क्लाउड सर्विस के अंदर देखोगे तो इतना अमाउंट या फिर इतना डेटा अभी कोई नहीं दे रहा है। हाँ, जियो के ऊपर फिलहाल ऑफर चल रहा है सौ जीबी तक आप क्लाउड में फ्री बैकअप करके रख सकते हो। इसके बाद सिंपली बैकअप के ऊपर टैप करना है। इनफैक्ट अगर आप चाहो तो यहाँ से कोई चीज़ स्किप भी कर सकते हो, लाइक सिक्योर फोल्डर को क्या आपको बैकअप करना है या नहीं, तो मैं करना चाहता हूँ बैकअप। एंड यहाँ पे प्रिपेयर होगा एंड जो भी चीज़ मार्क रहेगा आप चाहो तो अनमार्क करके, अगर चाहते हो कि नहीं मुझे photos videos का बैकअप नहीं करके रखना है तो उस केस में सिंपली अनमार्क कर देना। देन बैकअप प्रोसेस आपका प्रिपेयर होगा एंड ये जब तक 100% नहीं होता है आपको थोड़ा सा वेट करना होगा, क्योंकि ये एनक्रिप्ट होके बैकअप होगा, तो यहाँ पर भी आपका जो डेटा है वो सिक्योर होगा। तो डेटा एनालाइज होने के बाद अब फाइनली आपके फ़ोन में जो भी डेटा है वो बैकअप होना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना है, अपने फ़ोन को सिंपली रख देना है जब तक कि ना 100% हो जाए। एंड ये 30 डेज़ के अंदर आपको फ्री मिलता है। 30 डेज़ के बाद आपका डेटा ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएगा जो भी आपने बैकअप किया होगा। तो अगर आप मंथली एक बार कम से कम अपने फ़ोन को बैकअप करके रखते हो तो चाहे कोई भी अगर इनकेस इन फ्यूचर प्रॉब्लम हुई आपके फ़ोन में तो आपका डेटा सेफ रहेगा, सिक्योर रहेगा। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। इसी बात पे वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना। अगर इसके रिगार्डिंग और कोई भी डाउट्स है, क्वेरीज है तो नीचे मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। एंड ऐसे ही इंटरेस्टिंग videos आगे देखने के लिए i digital touch को भी सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.